नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है रजनीश स्वागत करता हो आपका हमारे यूट्यूब चैनल एक्जिम टॉक विद रजनीश में दोस्तों एक्जिम टॉक शो है जिसके अंदर आपको जानने को मिलता है कि एक्सपोर्ट इंडिया से कैसे इंपोर्ट कैसे किया जाए इस तरीके से आपको बाइर करने है इस में क्यों क्या आना चाहिए इसमें क्या आना चीों..! साथ में payment इसमें कैसे मिलता है buyer को price कैसे देनी होती है custom clearance की क्या procedure होते है तो इस सारी चीजों की जानकरी जो है आपको हमारे YouTube की channel के माध्यम से मिलती है हम आपको सिखाते हैं कि आप अपने locally product को globally कैसे लेके जाए एक local market से आप निकल के international market में कैसे enter करें और अपने एक normal life को कैसे आप बहतरी लाइफ के अंदर बदल सकते हैं ये सब चीजे जो है आपको export import से मिल सकती है जो भी आप अपने जीवन में चाहते हैं तो export import business करना इंडिया से बहुत आसान है बस आपके पास एक product होना चीए जिसको आप international market में लेके जाए उसको sale करें तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में यही बात करेंगे कि how to start export import business from India यह हमारी export knowledge series का part 3 वीडियो है जिसके अंदर हम आपको बताते हैं कि इंडिया से export business कैसे शुरू किया जाए तो इंडिया से जो है आपको export import business शुरू करने के लिए आपको सबसे पहले आपके पास एक product होना चाहिए आपके पास अगर product है और उसके बारे में आपको proper जानकारी होना चाहिए अगर product है और product की जानकारी नहीं है उसकी sourcing का पता नहीं उसकी pricing का पता नहीं है उसकी packaging यह पता नहीं है तो आप जो है एक्सपोर्ट इंस में अपको लॉंच नहीं करें जब तक आपको इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी ना हो तो सब नमबर आता है market selection का तो आपको अपने product का market कहां ये पता होना चाहिए जब आपको ये पता चल जाएगा कि आपके product का market कहा है तो फिर आपको वहाँ international marketing करनी पड़ती है अब product के market को जानने के लिए थोड़ा सा analysis करना पड़ता है data collect करना पड़ता है जिससे हम ये समझ पाएं क कि हमारा product action में जाता कहा है तो ये data collect करने के लिए आपकी कुछ government की website है जो आपकी मदद करती commerce.gov.in और निरियात portal जो हाले में launch किया गया export import business का portal है जिसमें आपको ये बता जलता है कि ये product का export इंडिया से कहां कहां किन कंट्री में सबसे जादा हो रहा है और आपके कौन से इस state से क्या product का export किस country में हो रहा है तो suppose करिए आपके पाफ fruit and vegetable है तो इसका market जो है पूरा गल्फ countries है थोड़ा बहुत European countries भी है हमारी nearby Asian countries भी है जैसे बंगलादेश हो गया है नेपाल हो गया है तो vegetables को आप जो है इन इन countries में target करके अपने product को sale कर सकते हैं सबस्करिए आपक jams and jewelry के अगर हम बात करें तो jams and jewelry का market आप track करें कि कहां पर हमारा product जाता है कहां पर इंडियान से उसके लावा कुछ European countries में जाता है मलीशा जाता है सिंगापूर जाता है तो इन countries को आप target करें अगर आप natural stone के business में है तो natural stone एक construction related field है जिसके अंदर अगर आप natural stone का export करते है तो आपको पूरा word जो है एक तरह किसे market के रूप में दिखाई देने लगेगा क्योंकि हर जगे कहीं नगे construction होता है माबग इनेट के requirement होती है sand stone, lime stone, सभी तरह के natural stone जो है उनकी requirement रेती construction field में तो आप उन product को अगर आप select करें तो आप अपना market जो है decide करें सबसे बहले कि सब्सक्राइब लुड़न करना है अगर हम इंडिया के और राजस्तान की बात करें माबग इनेट की तो ये विजनेश जो है बहुत अच्छे से किया जा सकता है और इसकी target अपना उसके बाद एक मार्केट करना पड़ेगे के आप को कहां उसकी मार्केटिंग करने हैं कि अब करने आपको बहुत बड़ा इन्वेस्मेंट करना ऐसा नहीं है अगर आपका खुद का product है आपकी खुद की manufacturing है already तो तो बहुत अच्छा है अगर आपके बास कोई manufacturing unit नहीं है तो initial level पर आप manufacturing unit ना करें पहले आप देखें कि कौन इस product का manufacturer है फिर आप वहाई से उस product को खरीदें और international market में sale करें तो आपको इसके लिए कोई investment की जरूद भी नहीं पड़ी आप जो order जो है आप किसी भी quantity के अंदर कर सकते हैं चाए वो एक टन का order हो दो टन हो अगर cases में या weight के अंदर आप export कर रहे हैं तो pieces wise भी आप export करते हैं कोई export के अंदर कोई quantity का कोई वो रही है कि हम 10 piece कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं या पूरा container कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं आप quantity कुछ भी हो जो आप export कर सकते हैं ठीक हैं तो आप क्या कर सकते हैं market selection के बाद वहाँ पर उस country को target करना चालों करें और साथ में जो है आप अपना सबसे पहले एक firm name decide करें कि आप किस firm से जो है किस firm के नाम से जो है आप export करना चाहते हैं तो अपने company को एक नाम दे लेंगे तो नाम देने के बाद उस company का registration कराने का number आता है तो आप जो है company को registered करा सकते हैं as a private limited as a LLP as a proprietorship अब में initial जो एक्सपोर्टर्स होते हैं जो नए नए export में आते हैं मैं उनको generally suggest करता हूं कि आप जो है अपनी company को इस प्रॉप्राइटर्शिप चालू करें ताकि आपको इसमें ज्यादा investment ना लगे ज्यादा खर्चा आपका ना हो और प्रॉप्र आपको अल्मौस्ट दो जारुपे के अंदर हो जाता है जो भी हम कर देते हैं जब आप अपको उपन कराना पड़ता है जब आप अपको यह दिखना पड़ेगा कि उस बेंगका personally अपने आपके गाउं की बैंक के पास एड़ी कोड नहीं है और वह बलते हैं कि आप आपका डिस्टिक जो है वहां पर एड़ी कोड वाली ब्रांचे तो आप वहां जाएं वहां अकाउंट ओपन करें और वहीं से जो है एक्सपोर इंपूर्ट के सारे प्रोसेजर को एक्सप हम आपको लेना होता है इंपॉर्ट-मट कोड एक्सपोर्ट कर सकते तो बहुत इंपूर्ट के आपको एक ही import・ export code लेना पड़ेगा, आप चाहे किसी भी product में trading करें, आप किसी product में deal करें, तो आपको जो एक ही import neighbors export code लेना पड़े पडेगा, एक ही import export code के ऊपर, आपड़ बी product export कर सकते हैं, और कोई भी product इंडिया में import कर सकते तो export import code लेना बहुत ही easy है, जो आप DZFT की website से ले सकते हैं, अगर आप हमसे contact करते हैं, अगर आपको import export code लेना है, तो आप हमसे भी contact कर सकते हैं, जिसमें हम आपको import export code बना के दे देंगे, तो दोस्तों IEC लेने के बाद नंबर आता है RCMC का, RCMC क्या होता है, RCMC होता है registration membership certificate, ऐस कई export promotion council government ने बनाई होई है, साथ में कुछ commodity board भी बनाए गए है, जिनसे हमें registration कराना पड़ते हैं, उनका certification, उनकी membership लेनी पड़ती है, तब जाके हम उन प्रोड़क का export कर पाएंगे, और जो है हमें drawback लेने में आसानी रहेगी, जो है एक तरीके का government benefit होता है, जब हम export करते तो government ने काफे सारी export promotion council बनाई हुई है, और commodity board भी बनाए गए है, अगर आप एक रो commodity export करते हैं, तो आपको APIDA का RCMC लेना पड़ेगा, अगर आप spices का export करना चाते हैं, तो spices board का RCMC आपको लेना पड़ेगा, अगर आप cashew जो है export और import करना चाते हैं, तो आपको cashew board का RCMC ले लेते हैं, तो वो उसके लिए जेजी, इपीसी, जायम, सेंजोरी, export promotion council बनाई गई है, जिससे जो है आप RCMC लेते हैं और अपने product का export करते हैं, ऐसे, ऐसे carpet के लिए बनाई गई है, carpet export promotion council, chemical product के लिए, capexil and chemexil बनाई गई है, ऐसे बहुत सारी export promotion council बनाई गई हैं, जो आपक का काम करते हैं, तो आपको उनका registration कम membership certificate लेना पड़ता है, उसके बाद ही आप export करते हैं, suppose कीजी आपका कोई ऐसा product है, जो किसी भी commodity board या export promotion council के अंदर नहीं आता है, तो उसके लिए government ने एक FIO बनाया है, Federation of Indian Export Organization है, जिसका आपको फिर certificate उसमें RCMC लेना होता है, अगर आपक registration से पहले होता है, कि Icegate registration मतलब आपका कोई भी product जब export होता है इंडिया से, तो custom के clearance होने के बाद ही वो आगे जाता है, ऐसे या अगर आप कोई product import करते हैं, तो clearance होगा उस product का उसके बाद ही आप उसको import कर पाएंगे, तो export import करने के लिए आपको पहले Icegate एक custom की website है, उस पे आप जिस भी port से export करना चाह रहे हैं, उस port को आपको Icegate के साथ registration करना होता है, कि हम इस port से export करेंगे, या इस port से हम import करेंगे, तो उस port का भी आपको registration करना पड़ता है, तो Icegate registration होता है, उसमें ID code registration होता है, आइस gate पे अकाउंट आपका create हो जाता है, उसके बाद ID code registration होता है, पर प्रश्चाहर तो यह सारे कम एक साथ हूँ जाते हैं आपके 7-7 दिन इसमें आपको लग जाते हैं जब भी आप एक्सपॉर्ट करें या इंपोर्ट बात यह है कि आप सारे डॉक्मनेटिशन पहले थाला करें मुझे पुल थे सब्सक्राइब पूरा कम्लीटली सेट अप करें उसके बगे आप कभी भी बिना किसी दॉक्मेंटेशन की तैयारी के आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट ना करें तो यह तो दोस्तों डॉक्मेंटेशन फ्रेमवर्क की कि आपको क्या-क्या पहले तैयार करने पड़ेंगे एक्सपोर्ट शुरू करने के लिए इंडिया से आपको क्या-क्या तैयार्या करनी पड़ती है जब आप यह पूरी सैटप आप कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद आपको आपके मार्केट के अंदर आपको बायर फाइंडिंग का नंबर आता ह तो आप हमारे चैनल को सब्काइब करें अगर आपको आगे के वीडियो तेखने हैं समझना है completely export, import तो हमारे चैनल को आप सब्काइब कर सकते हैं तो प्राइजिंग देने के बाद जो है आप payment terms उनके साथ decide करें payment term जब आपका decide हो जाता है तो बायर की तरफ से आपको एक confirm और आता है वो आपको पर्चेजिंग ओडर देता है जब आपके बास एक पर्चेजिंग ओडर आ जाता है तो आपको एक पर्फॉर्मा इंवोइस एक तरीकी का कच्चा बील उसको बोल सकते हैं या सेल्स कॉंट्रेक बिट्विन बायर और सेलर उसको बोल सकते हैं तो आप ज यह सब चीजंई, एक्ष्पोर्ट और picture के नाम, कौन से पॉर्ट से लोड होगा, कौन से पॉर्ट पे जाएगा, तो यह सब चीज़े जो है, प्रफोर्माइ इनवरस्ट, के अंदर आपको मेंशन करनी होती है, जब आप फोर्माइ इसमें यह सब चीज़े mention कर देंगे उसके बाद जो है बाइर से आप उसका sign confirmation ले लें sign confirmation लेने के बाद अगर आपका advance payment है तो आप बाइर से payment लेने के बाद जो है आप material को तयार करें material तया करने के बाद material को पोर्ट पे dispatch करें पोर्ट पे dispatch करने से पहले आपको custom का एक बंदा वहाँ पे पहले से पूर्ट से collect करने होते हैं document collect करने पर आपको फिर वह बायर को भेजने अब क्या क्या document आपको collect करने होते हैं उसके लिए आपको shipping bill एक जो customer document file होता है वह आपको collect करना होता है विल ओफ लेडिंग आपको freight forwarder से लेना होता है fumigation certificate है certificate of origin है तो यह सारे document जो है आपको port से collect करने हैं उसके बाद जो है सारे document आपको buyer को courier कर देने हैं तो इस तरीके से दोस्तों जो है आप इंडिया से अपना export import का business शुरू कर सकते हैं अगर आपकी अभी भी कोई query है तो आप मुझे सकते हैं कि किस तरीके से आपको इंडिया से completely export import करना है क्या-क्या आपके प्रोडक्स related आपको क्या-क्या procedure अपना पड़ेगा क्या-क्या document बनाने पड़ेगे इस दस मिनिट के वीडियो के अंदर यह प्रॉसिबल नहीं हो पाता है कि मैं सभी प्रोडक्स related आपको documentation या सारा procedure इस पर guide कर पाएं पर अगर आपको फिर भी कुछ जानना है तो आप हमें जो है स्क्रीन पर देगे नंबर पर contact करें जिसमें मैं आपको completely जानकरी दूँगा कि किस तरीके से आपको जो है export import business आप यहां इंडिया से शुरू कर सकते हैं आशा करता हूं दोस्तों वीडियो म जानकरी आपको पसंद आई होगी मिलते हमारे नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यों वर्मॉच